नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपकी अपने यूटूब चैनल रेल टेरा पर ट्रेन में तो आप कभी न कभी सफर किये ही होंगे कभी पैसेंजर ट्रेन में तो कभी मेल या एक्सप्रेस ट्रेन में पैसेंजर ट्रेन में तो AC डिब्बे नहीं रहते हैं लेकिन मेल या एक्सप्रेस में एक आथ AC डिब्बे जरूर होते हैं कुछ ट्रेनों में तो 5 से ज़्यादा भी AC डिब्बे लगाय जा रहे हैं आपके मन में यह सवाल जरूर उठता होगा कि AC डिब्बे के उपर का व्यू और AC डिब्बे के उपर क्या क्या लगी होती है तो आपके इनी सवालों को दूर करने के लिए आज मैं यह वीडियो लाया हूँ अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो नीचे दिये गए लाल कलर के सस्क्राइब बटन को दबा कर औल पर सेट कर दे जिससे सबसे पहले नौटिफिकेशन आपको मिले और आप हमारे फर्स्ट विवर बन सके पिछले वीडियो के इतना सारा प्यार देने के लिए आप सभी का धन्यवाद आसा करते हैं इस वीडियो को भी आप उतना ही प्यार देंगे तो चलिए देर न करते हुए सिधे चलते हैं AC कोच के उपर पर उससे पहले आप इस छोटे से सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर दे और कोशिस करें कि इससे जुड़े हुए जितने भी फैक्ट आपको याद है उन सभी को कमेंट में लिखें जिससे आपका ये एक छोटा से रिविजन टेस्ट बन जाए अभी जो आप लोग विव देख रहे हैं ये एसी कोच के उपर का विव है हम लोग यहाँ पर बहुत ही सेफटी और सेफटी एक्विप्पेंट के साथ उपर चढ़ते हैं तो आप लोग कभी भी किसी भी ट्रेन के टिपे के उपर चढ़ने की खोशिस ना करें वरना आप लोग वपर कानूनी कारवाई हो सकती है और मैं नहीं चाहता हूँ मेरे किसी भी सस्क्राइबेर के उपर कोई भी कानूनी कारवाई हो अभी जो आप ये जालियों से भरी वी रेक्टेंगुलर सेफ देख रहे हैं इसे ही रूप माउंटेड पैकेजिग यूनीट यानी आरेम पीउ कहते हैं इसमें मेंली तीन पार्ट होते हैं पहला कंडेंसर जो ये आप फैन देख रहे हैं इन्हें ही कंडेंसर कहते हैं ये कंप्रेसर के गरम हवाओं को पाहर निकालता है और कंप्रेसर को ठंडा रड़े में मदद करता है दूसरा कंप्रेसर कंप्रेसर हवा को ठंडा कर देता है और तीसरा जो होता है वो ब्लोर है ब्लोर अंदर से गरम हवाओं को लेकर ठंडी हवा अंदर छोड़ देती है पहले के AC डिबो में AC के पूर्जे कोच के नीचे लगे होते थे पर आजकल के न्यू जेनरेशन में AC के सभी पूर्जे कोच के उपर लगाये जाते है कमेंट में जरूर बताएं कि आपको AC डिबो के ऊपर का व्यू कैसा लगा और क्या आप से पहले कभी AC डिबो के ऊपर का व्यू देखे थे अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ सेयर करना ना भूले वीडियो को इतना प्यार देने के लिए दिल की गहराईयों से आप सभी का धन्यवाद